सिर्फ बाउजन विकास अगारी की सत्ता होगी आने वाले वक्त में चाहे हो 2022 में चुना हो या 2023 में हो उससे हमको मतलब ने तो भीवंडी का विकास कभी हुआ है और ना होगा जब तक यह लोग की यहाँ पर सत्ता रहेगी तब तक ना काम होगा ना होने देंगे हर जगा टा रखते हुए वह रोट को सही करना चाहिए था अगर नहीं सही किया है तो उनकी भुक्तान उनको भोगना पड़ेगा आप देख रहे हैं सत्यास तक हमेशा साइब देखिए सबसे पहले तो मैं बहुत बहुत मुबारक बात दूँगा हमारे जिसान साइब साब को जिनोंने सत्ते आग तक जो निउस पांस साल पूरे होने पर उन्होंने लोगों के बीच रहे कर उनके निउस निउस को कवर करते हुए इन्होंने पांस साल निकाला है और आइसी निउस नहोंने चलाया है चीजो के हितमे काम कर के दिया है तो उनको मैं बहुत बहुत शुक्रीया अदा करता हूँ कि आपने जो सम्मानित का वाड़ दिया है उस बीच आपने एक रह्नुमा बनाया है कि हम एक मीडिया वाले हैं हम इजजक के सास्जा अवाड भी देते हैं इसके लिए बहुजन विकास अगाड़ी की ओर से और हमारी टीम की तरफ से मैं बहुत-बहुत उनका धन्यवाद और शुक्रियाद करता हूँ कि आप ऐसा काम करते रहों इन्साला ताला हम भी आपको एक दिने ऐसा वाड़ देंगे कि भिवंडी में आप भी एक नाम रोसन करें देखिए भिवंडी में तो इतनी समस्या है कि हमको खदम करने में इतना टाइम चला जाएगा क्योंकि यहां सब्सक्राइद करें ने अब हो जाओंग 1789 विवंडी में था क्योट अब सब्सक्राइद करें तो भी मंद्विक्ता करते हैं सबास्ति तुस्थ हमस्याद ने करने में तो और खताए के लिए इस नहीं कि वाड़ भी साफ है उसको खतम करने के लिए हम पूरी उतारेंगे इतने उमीद हमारे राश्टी लोग ने ते आमदार हितने ठाकुर साप से भी बात हुई है और हमारे जो डिश्टिक प्रिसिडेंट है तो कराम चोदरी साप उनसे भी बात हुई है और भी जो हमारी जिमेदारे वरिष्ट हैं आमदारे खासदारे सबसे हमारी बात काटीनू चालू है और उसको खतम करने के लिए भिवंडी के अंदर भाज़न विकास हागारी हर वाड में और हर सहर में चाहिए कारीकरता से लेकर सिर्क भाजन विकास हागारी की सत्ता होगी आने वाले वक्त में चाहो 2022 में चुना हो या 2023 में हो उससे हमको मतलब नहीं अपकी बहुजन विकास अगारी सत्ता में लाना है तो ये इनको जो बेवकूफ लोग जन्ता को बना कर रखे हैं इनको पीजे सीटी बजाना है ये मैं जरूर बजाओंगे इंशालत आने वाले वक्त में अभी जो इस्तिती ह है रोट की जो हमारे गड़यत उस्तों जाते हैं जो उनको सही तरीके से रोट को पार नहीं कर पा रहे हैं इसकी पूरी लापरवाई nhम कर नहीं सही किया है तो उनकी भुक्तान उनको भुगना पड़ेगा हमारे सभी जो गड़े सुर्सों का जो थेवार है बहुत ही धुमधाम से मनाए और हर साला पाइसा मनाए यह हमारे टीम की तरफ से आपको बढ़ाई आप देख रहे हैं सत्यास तक हमेशा सण